आज मैं आपके साथ एक ऐसी मिठाई की रेसिपी शेयर करूँगी जिसे आप त्योहारों पे हमेशा बाज़ार से ही लेकर आते हैं, क्योंकि शायद आपको भी मेरी तरह यही लगता होगा कि इसे घर पे बनाना बहुत ज़्यादा कठिन है, बट ऐसा नहीं है फ्रेंड। इस मिठाई को घर पे बनाना बहुत ही बहुत ही ज़्यादा easy है और बाज़ार से कहीं ज़्यादा सस्ती और कहीं ज़्यादा अच्छी बन के तैयार होती है। तो इस मिठाई को बनाने के लिए आपके साथ मैं कुछ ऐसे टिप्स शेयर करूँगी जिसकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया, बाज़ार से भी बहुत अच्छी लेयर वाली बन के तैयार होगी। साथ ही साथ आप इसे ना एक हफ्ते तक फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और वैसे भी अब रक्षाबंधन आने वाला है, अगर आपने अभी तक कोई मिठाई नहीं सोची है तो सिर्फ 30 मिनट में आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग बनती है फ्रेंड्स। और वैसे मुझे लगता नहीं है कि कोई भी होगा जिसे बालूशाही पसंद नहीं होगी। तो चलिए बना लेते हैं आज की टेस्टी टेस्टी बालूशाही। तो यहाँ पे ना बालूशाही बनाने के लिए मैंने लिया है पूरा दो कप भर के मैदा। तो यहाँ पे सबसे पहले ही तो यही ज़रूरी है कि मैदा को ना आपको ज़रूर छानना है। अगर पहले से छना रखा है तब भी आपको इसे वापस से छानना है, क्योंकि छानने के बाद ना मैदा थोड़ी सी हल्की हो जाती है। और साथ ही आपको यहाँ पे मेज़रमेंट का पूरा ध्यान रखना है। तो यहाँ पे आप कोई भी कप कटोरी सेट ज़रूर कर लें। तो यहाँ पे मैंने कप से नाप के दो कप मैदा इसमें छान लिया है। अब मैदे के बीच में ना थोड़ी सी जगह बनाएंगे और उसमें हम डालेंगे एक चम्मच दही, साथ में ही वन बाई फोर चम्मच डालेंगे इसमें मीठा सोडा और एक चम्मच डालेंगे हम बेकिंग पाउडर। अब साइड से मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है। नमक को हम दही के साथ ऐड नहीं करेंगे, साइड में आप कहीं भी डाल दीजिए। और जो हमने दही में बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डाला है ना, उसी में दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो वैसे यहाँ पे दही डालना ज़रूरी नहीं होता है, बहुत से लोग नहीं डालते हैं, बट अगर आप डालेंगे तो हमारी जो बालूशाही है ना बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेंगी फ्रेंड्स। वैसे बहुत से लोग इसमें मीठा सोडा ऐड नहीं करते हैं, सिर्फ बेकिंग पाउडर से इसे बना के तैयार करते हैं। लेकिन अगर आप इसमें थोड़ा सा मीठा सोडा डालें तब आप इसमें एक चम्मच दही ज़रूर डालें, क्योंकि जो सोडा होता है उसे एक्टिव होने के लिए कोई खट्टी चीज़ की ज़रूरत होती है। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया था आधा कप भर के बिल्कुल देसी घी। तो यहाँ पे सारा आधा कप नहीं डालेंगे, उसमें से दो तीन चम्मच जो घी है वो बच गया था। घी को डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के ना इस आटे को हमें बाइंड करना है। ये यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आपको यहाँ पे आटे को ना ही तो भटूरे की तरह मलना है और ना ही पूरी पराठे की तरह मलना है। बालूशाही बनाने का सबसे मेन पार्ट यही होता है कि आपको इसमें आटा कैसा लगाना है और आटा आपको सिर्फ यहाँ पे बांधना होता है। इसे बिल्कुल भी आपको गूंदने की ज़रूरत नहीं है, ना ही खींचने की ज़रूरत है। इस तरह आप सारे आटे को मतलब मैदा को एक जगह इकट्ठा कर दीजिए। जितना आपको ज़रूरत लगे थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाइए।
और इसे इस तरह बाँध दीजिए। इससे क्या होगा, इसमें काफ़ी सारी लेयर्स बन जाएंगी। और बस इसे उठा के हम अब ना ढक के रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे। 10 से 15 मिनट में ही ये बहुत बढ़िया से सेट हो जाएगा और उसके बाद हम इसी की बालूशाही बना के तैयार करेंगे। तो फ़िलहाल के लिए इसे साइड में रख देते हैं और चलते हैं चाशनी बनाने। और चाशनी बनाना तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, मैंने आपको बहुत बार चाशनी बनाना बताया है। तो चलिए यहाँ पे वापस से बना लेते हैं चाशनी। तो यहाँ पे चाशनी बनाने के लिए मैंने डेढ़ कटोरी चीनी ली है, साथ में ही एक कटोरी भर के मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। वैसे आप चाहें तो यहाँ पे जैसे कि हमने दो कप भर के मैदा ली है ना, तो आप यहाँ पे दो कप भर के चीनी और डेढ़ कप भर के पानी यूज़ करके भी चाशनी बना सकते हैं। बट मैंने जितनी चाशनी बनाई थी वो बिल्कुल परफेक्ट रही थी, बाद में वो बिल्कुल भी नहीं बची। तो यहाँ पे आपकी इच्छा है, चाहे तो आप यहाँ पे दो कप से बना लीजिए या फिर आप डेढ़ कप चीनी से बना लीजिए। अब साथ में ही यहाँ पे थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया है जिससे कि फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे food कलर यूज़ किया है। तो यहाँ पे मैंने orange red food colour use किया है जो कि हलवाई लोग यूज़ करते हैं। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चीनी को डिज़ोल्व होने तक, चिपचिपा होने तक इसे पका लेंगे। तो चलिए यहाँ पे अभी चाशनी बनने में समय लगेगा, इतने हम अपना आटा चेक कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पे सात से आठ मिनट हो गए हैं और यहाँ पे जो आटा है वो हमारा बढ़िया से सेट हो गया है। अब उसके बाद इसमें से हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और हाथों पे घुमाते हुए इसकी एक छोटी सी बॉल बना लेंगे और उसके बाद दोनों हथेलियों के बीच में रख के इसे प्रेस कर देंगे और फिंगर की हेल्प से इसमें ना एक बीच में होल कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको वापस से बता देती हूँ कि जो ये हमने मैदा बना के तैयार किया है इसे बिल्कुल भी रगड़ना नहीं है, ज़्यादा मसलना नहीं है, वरना इसकी लेयर्स अच्छे से खुल नहीं पाएंगी जब हम इसे फ्राई करेंगे। तो पहले मैंने क्या किया है, सारी बॉल्स को बना के रख लिया है। आप जिस भी साइज़ में बालूशाही को बनाना चाहें, छोटे या फिर बड़े, उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे इसकी बॉल बना के तैयार कर लीजिए। वैसे आप ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा बड़ा साइज़ मत करिएगा क्योंकि जब हम इन्हें फ्राई करते हैं तब ये डबल हो जाती हैं। तो चलिए यहाँ पे आपको एक और मैं बना के दिखा देती हूँ। थोड़ा सा पोर्शन हाथ पे लेंगे और घुमाएंगे, अच्छे से दबाते हुए बीच में एक होल कर देंगे, देखिए इस तरह। और ये हमारी बढ़िया सी परफेक्ट बालूशाही बन के तैयार हो गई है। तो देखा आपने, वैसे इसे बनाना बहुत बहुत ज़्यादा आसान है, इसमें कुछ भी नहीं है, बस आपको मेज़रमेंट का ध्यान रखना है और आटा कैसा लगाना है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और अगर आपने आटा अच्छे से लगाया ना, उसके बाद जब आप इसे बनाएंगे, इसे फ्राई करेंगे, तो आप खुद ही देखेंगे कि मार्केट से ज़्यादा कहीं अच्छी, कहीं जूसी आपने इसे घर पे बना लिया है। मैं ये सिर्फ आपसे कहने के लिए नहीं कह रही हूँ, क्योंकि जब मैंने ये रेसिपी बनाई थी ना, उससे एक दिन पहले मैंने मार्केट की बालूशाही मंगाई थी। मतलब तानवी बहुत ज़्यादा जिद कर रही थी खाने को। मैंने उसे कहा था कि दो तीन दिन अगर रुक जाएगी तो मैं घर पे ही बना दूँगी, पर बच्चे हैं, जिद करते हैं, मानते ही नहीं हैं। तो उसके पापा लेके आ गए और उसके बाद जब मैंने इसे बनाया ना, तो फ्रेंड्स आप यकीन नहीं मानेंगे, दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। घर पे बनी हुई बालूशाही मार्केट वाली बालूशाही से सौ गुना ज़्यादा बेटर और टेस्टी थी।
तो देखिए यहाँ पे चाशनी बन गई है, मैंने उसकी गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और इधर कढ़ाई में कुकिंग ऑयल डाल दिया है और इसकी फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और जैसे ही बिल्कुल हल्का सा तेल गर्म होगा ना, तभी हम इसमें बालूशाही डाल देंगे। तो यहाँ पे आपको इसे फ्राई करने के लिए गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो रखनी है, आपको मीडियम भी नहीं करनी है और हाई तो बिल्कुल भी नहीं करनी है। बिल्कुल स्लो गैस पे ही आप इसे धीरे धीरे जब फ्राई करेंगे ना, तभी इसकी अच्छे से लेयर्स खुलने लगेंगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया इसकी लेयर खुल गई है और जैसे ही ये नीचे से सिक जाएगी ना, तब हम हल्के हाथ से इसे पलट देंगे और इसी तरह इसे दोनों साइड अलट पलट के सेक लेंगे। और इसे ना आपको बहुत ज़्यादा बार बार भी नहीं पलटना है, वरना क्या होगा ये कढ़ाई में ही बिखरने लगेगी। तो यहाँ पे एक बैच मैंने डाल दिया है चाशनी में, यहाँ पे मैं आपको दूसरा बैच भी फ्राई करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे ना यही चीज़ें ज़रूरी हैं बालूशाही बनाने में। एक तो आपको आटा ध्यान दे के लगाना है, दूसरा इसको जब आप फ्राई करें तो बिल्कुल सिम गैस पे इसे फ्राई करना है। एक बैच की बालूशाही फ्राई करने में कम से कम आपको सात से आठ मिनट का समय आराम से लग जाएगा। अगर आप जल्दीबाजी करेंगे तो वो ऊपर से तो अच्छे से सिक जाएगी पर अंदर कच्ची रह जाएगी। इसीलिए बिल्कुल स्लो गैस पे इसे आराम से टाइम दे के सेकें और इसे निकाल के चाशनी में डाल देंगे और उसके बाद ना इस तरह चाशनी चमचे से इनके ऊपर डाल देंगे। दो तीन बार ऐसा करेंगे और उसके बाद इसे पलट देंगे हल्के से और वापस से चमचा भर भर के चाशनी जो है सभी के ऊपर हम डाल देंगे। इससे क्या होगा, इसमें बहुत बढ़िया से अंदर तक चाशनी एब्जॉर्ब हो जाएगी और ये काफ़ी जूसी बन के तैयार होंगी। एक दो बार इस तरह चाशनी डालने के बाद आप ढक्कन से ढक के दो से तीन मिनट इन्हें इसी में छोड़ दें और उसके बाद आपने निकाल के प्लेट में रख दें। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जब इन पे हल्का सा नीचे कलर आ जाएगा ना, तभी हम इसे पलटेंगे। स्टार्टिंग में आपको इसे बिल्कुल भी नहीं टच करना है, वरना ये इसी में टूट जाएगी। जब आपको लगे कि इस पे नीचे से थोड़ा सा कलर आने लगा है, तब आपको इसे पलटना है और बस इसी तरह दूसरी साइड भी इसे फ्राई करना है। और आप देख सकते हैं इस पर बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है दोनों साइड और इसकी शेप भी बहुत बढ़िया आई है। साथ में ही इतनी ज़्यादा खस्ता बनी है फ्रेंड्स, मैं क्या ही बताऊँ। जब आप इसे बनाएंगे ना तभी इसका फ्लेवर टेस्ट कर पाएंगे। सच में फ्रेंड्स, मार्केट से तो बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। आप इसे घर पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इधर देखिए अच्छे से क्रिस्पी हो गई हैं, मतलब खस्ता हो गई हैं, तो हम इन्हें निकाल लेंगे और निकालने के बाद अब इन्हें चाशनी में डाल देंगे। तो जो पहली वाली थी ना, उन्हें मैंने चाशनी में से नहीं निकाला था, मतलब तीन चार मिनट उसी में पड़ा रहने दिया था। और जब ये अच्छे से सिक गई हैं दूसरा बैच, तब उन्हें निकाल के मैं प्लेट पे रख लूँगी और इन्हें उसमें हम ऐड कर देंगे। वैसे आपको यहाँ पे इसे देख के ही पता चल रहा होगा कि कितनी ज़्यादा खस्ता और जूसी बन के तैयार हुई है फ्रेंड्स। वैसे मैंने बिना इन्हें पहली बार ही बनाया है और पहली बार में इतना बढ़िया रिज़ल्ट मिला कि मैंने सोचा भी नहीं था फ्रेंड्स।
बनाते टाइम मैं तो ये सोच रही थी कम से कम चार पाँच दिन तो इन्हें स्टोर करके रखूँगी, बट इतनी ज़्यादा टेस्टी बनी, बच्चे दो ही दिन में सफ़ा चट कर गए। वैसे कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हाँ, साथ में ये भी ज़रूर बताइएगा कि आप इसे कब ट्राई कर रहे हैं और जब आप इसे बना लेना तब अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे जो पहली वाली बालूशाही थी ना, उन्हें मैंने चाशनी में से निकाल के साइड में रख दिया है और जो अभी फ्राई की थी उन्हें मैंने डाल दिया है बीच में। अब उसके बाद वापस से चमचा भर भर के चाशनी इनके ऊपर डालते जाएंगे और इन्हें हल्के हाथ से पलटते जाएंगे। दो से चार मिनट इसी चाशनी में छोड़ देंगे और उसके बाद इन्हें भी निकाल के हम प्लेट में रख लेंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी तो बहुत ज़्यादा आसान है, एक बार बनाना भी बनता है और वैसे भी रक्षाबंधन आने वाला है तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और देखिए यहाँ पे पाँच से छः मिनट बाद मैंने सारी बालूशाही निकाल के प्लेट में रख ली हैं। क्या आप इन्हें देख के बता सकते हैं इन्हें हमने घर पे बना के तैयार किया है। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग टेस्टी जूसी बनती हैं और लेयर तो इसमें इतनी ज़्यादा है ना कि कढ़ाई में फ्राई करते करते ही कुछ की लेयर खुलने लगी थी। तो चलिए यहाँ पे आपको तोड़ के भी मैं दिखा देती हूँ कि अंदर से कितना ज़्यादा इसमें रस भर गया है। बहुत ही रसीली बनी है फ्रेंड्स। तो I hope friends आपको आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपसे मिलती हूँ इसी तरह की एक और नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.